हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Khan Global Studies पे। मैं आपका जीएस फैकल्टी Avinash Sir. जल्दी जल्दी से जुड़ जाइए क्योंकि बिहार में आई है वैकेंसियों की बहार। उस बहार को लेकर हम लोग आपके लिए एक और कोर्स लाए बिहार एसएससी का। तो जल्दी से सभी लोग जुड़िए और हम लोग स्टार्ट करते हैं आज के क्लास को। जैसे सब पहले सब लोग बता दिए, ऑडियो वीडियो क्लियर है ना, सब कुछ क्लियर है? फिर क्लास को शुरू करते हैं जल्दी से। हाँ, सब लोग आ गए। देखिए बच्चों, पहली बात तो आ, बिहार में बच्चों इतनी वैकेंसी आ रही है, इतनी वैकेंसी आ रही है कि लोग जो है बाकी राज्यों के बच्चे को हो रहा है जलन कि अरे यार बिहार में इतनी वैकेंसियां, बिहार में ताबड़तोड़ वैकेंसियां, बिहार में कैसे कैसे वैकेंसी आ रही है बच्चों। जैसे अभी रिसेंटली आई थी क्या बिहार टीचर्स की वैकेंसी, फिर सेकंड आ गया हमारा कौन सा बिहार पुलिस की वैकेंसी, थर्ड आ गया बिहार एसएससी 10+2 वाली वैकेंसी, उसके पहले बिहार सचिवालय की वैकेंसी आ गई थी, और अभी बच्चों अपकमिंग वैकेंसी है बिहार दरोगा की भी। तो ये वाला नहीं तो ये वाला, ये वाला नहीं ये वाला। कभी कभी कुछ ऐसे बच्चे होंगे बच्चों, मुझे दावा करता हूं जो ग्रेजुएशन पास या ट्वेल्थ पास होंगे वो मल्टीपल जॉब निकाल के रखेगा। आप बोलेगा अरे कौन सा जॉब ले, ये वाला ले कि ये वाला ले कि ये वाला ले, है ना। तो इस बार बच्चों होगा हर घर के बिहार में हर घर में सरकारी नौकरी, खाएंगे तरकारी करेंगे नौकरी सरकारी। ठीक, चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों, फटाफट जुड़ जाइए सभी लोग। और देखो आज का जो सेट है बच्चों हम लोग का, वो सेट कौन सा है? वो सेट जो है 2017 में बिहार SSC इंटर लेवल में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन 2017 में जो पूछा गया था उसी को हम करवाएंगे आपका, कि देखते हैं उसमें कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। इसका रीजन क्या है बच्चों, पहले हम लोग दुश्मन को जानेंगे, फिर करेंगे हथियार तैयार, और फिर दुश्मन को चुन चुन के मारेंगे, है ना। इसलिए बच्चों हम लोग पहले प्रीवियस ईयर का तीसरा क्लास है, पहले भी दो क्लास हम लोग कर चुके हैं और थर्ड क्लास है, तो स्ट्रेटजी समझते जाइए और क्लास करते जाइए। इस पे फिर मैं इस तरह से क्वेश्चन सेट करूंगा कि आने वाले समय में आपको किसी तरह का समस्या या दिक्कत ना हो। चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों आज की क्लास को। क्लियर, सब कुछ क्लियर ही है, ऑडियो वीडियो वगैरह सब आप लोग खुद बता रहे हैं। यस सर, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। ठीक, चलिए चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये रहा आते हुए, भारत की सर्वप्रथम वन्य जीव संरक्षण परियोजना का नाम क्या था? What was the name of India first wild life conservation project? देखिए बच्चों, इसमें एक बात समझना पड़ेगा कि यह पृथ्वी केवल हमारा नहीं है, यह पृथ्वी सबका है। हमारे लिए हमारा भी हक उतना ही है जितना एक बंदर का है, जितना एक घोड़ा का है, जितना एक चूहा का है, जितना एक लायन का, जितना एक टाइगर का, जितना एक गिद्ध का है। लेकिन हम इंसान को दिमाग खूब ज्यादा मिल गया है ना, सर मैराथन का पीडीएफ नहीं मिला, मैराथन का पीडीएफ मिल जाएगा बच्चों, वो वो पीडीएफ बहुत लंबी होती है तो उसके पीछे टीम काम कर रही है। आप लोगों को लगता है कि पूरी सब्जी बुनिया, क्या ये एकदम पूरी तला बुनिया दिया आलू परवल सब्जी सब खा गए, ऐसा नहीं होता। उसके पीछे बहुत टीम का मेहनत लगता है, काम लगता है। तो वो एडिट करेगी, एडिट करने के बाद आपको सुंदर सा सुंदर पीडीएफ मिल जाएगा, है ना। पांच घंटे का पीडीएफ है बच्चों, तो थोड़ा सा तो टाइम लगेगा ना। आप लोग सोचते हैं धावड़ दौड़ एकदम ताकड़ तकड़ बराबर मिलते जाए, है ना, ऐसा नहीं है, सब कुछ करना है हमें। तो बच्चों देखिए वाइल्ड लाइफ का क्या है, first wild life conservation project हुआ क्या था कि कश्मीर में, कहां स्टार्ट हुआ इसकी बच्चों, इसकी शुरुआत हुई थी कश्मीर में, और कश्मीर के वहीं पर एक प्रजाति जिसका नाम है हंगुल, क्या नाम है बच्चों, हंगुल। तो इसी को लेकर बच्चों फर्स्ट कंजर्वेशन प्लान आया था, किसके लेकर, इन्हीं को लेकर। तो जानवर को, और बच्चों मैं एक चीज और देखता हूं कि रोड पे अगर जाइएगा ना तो रोड पे बहुत लोग देखते हैं कुत्ता को, कुतवा को लात मार देते हैं ऐसे। कृपया करके वैसे कुत्ते को लात ना मारें, वो आपका कुछ नहीं बिगाड़ा है। आपके घर के छत पे अगर बंदरवा आके बैठ जाता है तो आप लोग क्या करते हैं, बंदरवा को लाठी लेके हट हट मार मार मार। कोई लोग क्या करते हैं, बिड़िया बम फोड़ देते हैं। बिड़िया बम फोड़ने का मतलब बम फोड़ देते हैं ताकि बंदर वंदर भाग जाए। अरे नालायकों, आप लोग जंगल काटते जा रहे हैं, वो बंदर की क्या गलती है? अगर आप जंगल काटेंगे तो जाएंगे कहाँ, तो जाएंगे कहाँ, आपके छत पे। लेकिन बंदर का भी थोड़ा गलती है, जो टंकी का ढक्कन खोल के बंदरवा उसमें घुस जाता है ना, और, और नहा पीच के निकलता है एकदम मस्त एकदम, है ना। तो यही है बच्चों हंगुल कश्मीर स्टैग, इसका नाम भी कहते हैं बच्चों, इसका कॉमन नेम है हंगुल। क्या नाम है बच्चों? इसकी पॉपुलेशन बहुत कम हो गई है, 239 2018 के सेंसस के हिसाब से। और बच्चों ये कहां है, <coughs> दक्षिगम नेशनल पार्क, ये कहां है बच्चों, कश्मीर में, श्रीनगर में। यह भी क्वेश्चन पूछ सकता है, दक्षिणगम नेशनल पार्क कहां है, तो वहीं पे बच्चों इसका जो है, और इसी को बचाने के लिए ये लाया गया है प्लान, है ना, ठीक, क्लियर। और बच्चों बंदरवा उसी में नहा लेता है घुस के टंकी में, एक बार बंदर घुस के निकला, मस्त बाल लहरा रहा था उसका, है ना, और उसी पानी से हम लोग लेके कुल्ला उल्ला कर देते हैं क्या। <laughs> ठीक है, चलिए अगला सेकंड क्वेश्चन, नीति आयोग की प्रारंभ कब हुई थी? When was NITI Aayog started? NITI Aayog बच्चों इसके पहले इसका नाम था प्लानिंग कमीशन, जिसको कहते हैं योजना आयोग। क्या कहते हैं बच्चों? Planning commission. जब मोदी गवर्नमेंट आई 2014 में तो उन्होंने क्या कहा कि इसे हम लोग बदल देंगे और इसका नाम रख देंगे नीति आयोग। क्या रख देंगे? National institution for transforming India. और ये लागू कब हो गई थी बच्चों? <coughs> जनवरी 2015 से। कब? जनवरी 2015 से लागू हो गई। और इसके पीछे बच्चों उस समय देश के वित्त मंत्री थे अरुण जेटली जी। अरुण जेटली जी ने एक सुंदर सुंदर उसमें बात कहा था इसको चेंज करने के लिए, क्या <coughs> क्यों नाम चेंज किए। पहले ये प्लानिंग कमीशन जो बच्चों, योजना आयोग जो है ना, जवाहरलाल नेहरू समय में था, तो योजना आयोग कोई प्लान तैयार करती थी, योजना बनाती थी और उस प्लान को राज्य पे बोल देती थी, राज्य आप संभालिए। तो ये जो बात बता रहा हूं ये मैं नहीं, ये कहा गया था अरुण जेटली जी के द्वारा। तो अरुण जेटली जी ने क्या कहा कि अब जो इसका नाम बदलेंगे इसमें क्या होगा कि राज्य भी अगर, पहले क्या होता था, यूनियन गवर्नमेंट मतलब केंद्र सरकार कोई सुझाव बनाती थी और स्टेट गवर्नमेंट उसको फॉलो करती थी, ठीक।
कौन? यूनियन गवर्नमेंट बनाती थी। लेकिन अब क्या है, अगर राज्य सरकार को कोई भी नियम अच्छा नहीं लग रहा है तो उस नियम में परिवर्तन करके सुझाव दे सकती है इनको भी। सारा पीडीएफ मिलेगा गधों, सारा पीडीएफ, पहला वन का, टू का, उस पर टीम काम कर रही है। आपको बोले पूरी बुनिया जिलेबी मत समझिए, उसके पीछे काम करने में टाइम लगता है। टीम अपडेट है, टीम काम कर रही है मैराथन के लिए, आपको बहुत जल्द मैराथन की पीडीएफ मिल जाएगा, ये मेरा वादा है, ठीक है। ठीक, तो यहाँ पे क्या जो <coughs> एक बार नीति आयोग का फुल फॉर्म भी देख लीजिए, national institution for transforming India, और इसके हमेशा चेयरमैन, कभी फुल फॉर्म भी पूछ देगा बच्चों अगले बार हो सकता है। और इसके चेयरमैन जो होते हैं बताए थे बच्चों, इसके कौन चेयरमैन होते हैं, अगर चेयरमैन का बात करेंगे तो वो होंगे प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, और इसके डिप्टी चेयरमैन या वाइस चेयरमैन की बात करेंगे तो वो कौन होगा बच्चों, वो होंगे सुमन बेरी। कौन है? Suman Bery. Next question, Ponar Ashram का संस्थापक कौन थे? Who was the founder of Ponar Ashram? ये क्वेश्चन सब बच्चों 2017 का है, मैं स्टार्टिंग में दिखा दिया, जो बच्चे लेट जुड़े हैं वो ध्यान से देखिएगा, 2017 का क्वेश्चन है, उसी क्वेश्चन का पे हम लोग स्ट्रेटजी तैयार कर रहे हैं ताकि आप लोग भी तैयार हो जाइए। अरे प्रिया कुमारी मेरी सालू क्लास देख रही है। देखिए पहली बात बच्चों, कमेंट के बॉक्स में आपस में लाइन मारा मारी मत किया कीजिए कि एक <laughs> कि हम उसको बोल रहे हैं तुम कैसी हो, तुम आ गई, नहीं तुम नहीं आई हो, अरे तुम्हारे बिना तो क्लास करने में मन ही नहीं लगता अविनाश सर का। ऐसा नहीं करना है बच्चों, आपस में खेला ना करवे, है ना, केवल पढ़ाई होवे, नहीं तो घूसा मारे, ठीक। <laughs> आगे क्या हुआ चलिए बताइए। Who was the founder of Ponar Ashram? Baba Ramdev, Baba Amte, Vinoba Bhave या अन्ना हजारे? कौन थे बच्चों इसके इसके फाउंडर जो थे? मुझे सबसे अच्छा बात इस बैच का ये लगता है कि इस बैच में मैक्सिमम बच्चे सही आंसर देते हैं। तो option number C, C for cat, यानी ती थर्ड वाला क्या हो गया आंसर सही, ठीक। ये बच्चों आचार्य विनोबा भावे, इनका आश्रम कहाँ है? वर्धा। वर्धा कहाँ है बच्चों? नागपुर के पास महाराष्ट्र में कहाँ है, और विनोबा भावे ने इसका शुरुआत किए थे, ठीक। अगला, जम्मू और कश्मीर की आधिकारिक भाषा कौन सी है? Which is the official language of Jammu and Kashmir? अब ये जो क्वेश्चन है बच्चों 2017 के आसपास का क्वेश्चन है, लेकिन 2017 से लेकर 2020 में जम्मू एंड कश्मीर में एक बहुत बड़ी अपडेट हुई कि पहले 2017 के समय में इनकी ऑफिशियल भाषा थी क्या? उर्दू। क्या थी बच्चों? याद रखिएगा, आप ये मत समझिएगा मैंने गलत बता दिया, क्वेश्चन समझिएगा ध्यान से। हम क्या बोल रहे हैं कि 2017 में ऑफिशियल भाषा क्या था? उर्दू, तकल्लुफ तसल्लुफ, है ना। अब बाद में क्या किया गया, इसका नाम बदल के बाद में इसमें अपडेट किया गया, उर्दू तो रखा ही गया, और क्या हुआ बच्चों बाद में यहां पे कुछ भाषा और जोड़ी गई, कश्मीरी, हिंदी और डोगरी, यह सब भाषा को भी यहाँ का क्या कर दिया गया, ऑफिशियल भाषा बना दिया गया। मतलब 2020 में तीन भाषा और जोड़ी गई, कश्मीरी, हिंदी और डोगरी। ठीक है बच्चों, और डोगरी क्या है, बाईसवां। और भाषा का अगर बात करेगा तो कौन सा शेड्यूल, कौन सा अनुसूची जो है बात करती है भाषा के बारे में, तो 22 भाषाओं का उल्लेख है शेड्यूल 8 में। किसमें बच्चों, अनुसूची 8 में, ठीक है, रखिएगा, ठीक है, आठवां अनुसूची में। क्लियर। जब भाषा बना था बच्चों उस समय कितनी भाषा थी हमारी, उस समय भाषा थी मात्र 14, और अब अपडेट हो गई कितनी हो गई है, 22। कितनी है बच्चों, 22। जैसे सिंधी जोड़ी गई थी उन्नीस सौ सड़सठ इक्कीसवां संशोधन, ठीक है। इस हिसाब से याद रखिए, जो अगर 2017 के हिसाब से आंसर देंगे इसका तो होगा उर्दू, लेकिन अभी जो ऑफिशियल भाषा जम्मू एंड कश्मीर का है उर्दू के साथ साथ कश्मीरी, हिंदी और डोगरी। और वहां का जो मेन लोग है बच्चों वो तिरपन परसेंट लोग, लगभग लगभग 53% लोग जो है ना वहां पे बात करते हैं किस भाषा में बच्चों, वहां के लोग बात करते हैं कश्मीरी में, ठीक है। तो याद रखिए 2020 से भाषा अपडेट कर दिया गया, ठीक। अगला अगला क्वेश्चन देखिए बच्चों, जापान संसद कहलाती है। जापान की जापान इज, हिंदी इंग्लिश में तो चेंज है बच्चों, Japan parliament is called, Japan parliament is called. देखिए हमारे देश के पार्लियामेंट को संसद कहते हैं, उसी तरह हर देश के पार्लियामेंट का एक निकनेम होता है। उसी तरह से यहां पे भी एक पार्लियामेंट है जिसका नाम है जापान। जापान के पार्लियामेंट को क्या कहते हैं, कॉर्ट्स, डाइट, सेजिम या डेल। डेल तो कंप्यूटर होता है। चलिए बताइए बच्चों क्या होगा, Diet. Diet is the correct answer. जैसे देखिए याद रखने का तरीका क्या है, जापानी लोग बच्चों बहुत खाते हैं मोमोज, चाइनीज और जापानीज बच्चों मोमोज जो है ना, मोमोज खाएं व्हाइट व्हाइट, वो होता है स्टीम। स्टीम मतलब क्या होता है, किसी तरह का तेल वेल नहीं डालना है। तो उन लोग का हेल्थ को अच्छा बनाने के लिए उन लोग स्टीम मोमोज खाते थे। लेकिन जब हमारे देश में मोमोज आया बच्चों, हमारे इंडिया में, चाइना का कोई भी चीज हमारे देश में खूब फेमस हो जाता है। चाइनीज फोन, चाइनीज मोबाइल देखिए सब जगह, वीवो, ओप्पो सब चाइनीज ही तो है। उसी तरह बच्चों मोमोज, हम लोग इंडिया में क्या किया, उसी मोमोज को तल के खाते हैं, उसी मोमोज को मोमोज कुरकुरे बना दिए, उसी मोमोज को बच्चों तंदूरी मोमोज बना दिए। तो हम लोग खूब प्रैक्टिकल करते हैं, नहीं तो याद रखिएगा। अच्छा, जो कुछ चीजें और रखिएगा, जो एशिया के आसपास कंट्री है, एशिया में जो कंट्री है इंडिया के आसपास, उनके भी पार्लियामेंट को याद कर लीजिएगा। हो सकता है इस बार ऐसा पूछा, अगले बार क्वेश्चन बदल देगा। जैसे एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे है इराक, क्या बच्चों इराक पूछ सकता है, नेशनल असेंबली बोलते हैं इसको, ठीक है। उसके बाद सऊदी अरबिया को बोलते हैं हम लोग मजलिस अल सूरी, सुरा, क्या बोलते हैं, मजलिस अल सुरा। उसके बाद चलेंगे और आगे नेपाल, नेपाल को बोलते हैं बच्चों राष्ट्रीय पंचायत, क्या बोलते हैं, राष्ट्रीय पंचायत। भूटान को बच्चों सोगडू, क्या बोलते हैं बच्चों, सोगडू, क्या बोलते हैं, सोगडू। उसके बाद चाइना को बोलते हैं बच्चों क्या, नेशनल पीपल्स असेंबली। उसी तरह से आगे जाइए म्यांमार में, म्यांमार का बोलते हैं बच्चों क्या, पिहुतु हुलुतवा, पिलुतु हुलुतुआ, है ना। उसके बाद अगर जाएंगे बच्चों हम लोग और आगे जाइए मलेशिया का, मलेशिया का होगा मजलिस, क्या होगा बच्चों, मजलिस। <coughs> उसी तरह से बच्चों और आगे जाइए इंडोनेशिया का पीपल कॉन्स्टिट्यूटिव असेंबली। उसी तरह से बच्चों हमारा ये जापान का है डाइट, तो इसका स्क्रीनशॉट ऐसे करके ले लीजिए उंगली से, है ना, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, जब एग्जाम देंगे ना तो इस स्क्रीनशॉट में इसे क्या करेंगे हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है, स्क्रीनशॉट हो जाएगा, ले लीजिए। चलिए आगे, रियाल किस देश की मुद्रा है बच्चों? Riyal is the currency of which country? Riyal कहां की क्या करेंसी है? रियाल, रियाल मुझे बताइए। अरे इसीलिए तो अगर आपके पास फोन होगा ना तो आप अपने फोन में यूट्यूब ने एक नया फीचर्स लाया, आप अपने फोन में ऐसे उंगली से पिंच करके देख सकते हैं। तो जूम इन जूम आउट, अगर आप जूम कीजिए मैं बड़ा हो जाऊंगा, फिर जूम आउट करिए पीछे चल जाऊंगा, ठीक। जल्दी से अगला क्या होगा? रियाल कहां की करेंसी है? रियाल सऊदी अरबिया की, पाकिस्तान की, रोमानिया की, एंगोला की। कहां की होगी बच्चों? सऊदी अरबिया की करेंसी है रियाल। क्या बच्चों? रियाल। ये है बच्चों रियाल। जाइए एकदम ताबड़तोड़ सऊदी अरबिया में पैसा देखिए, अगर ऐसा पैसा कहीं गिरा हुआ मिल जाए तो ये मत सोचिएगा कि ये पैसा तो हमारे देश का नहीं है, फाड़ के फेंक दिए, ऐसा नहीं करना है। सऊदी अरबिया का पैसा है क्या? रियाल। क्लियर। अगला, अगला बच्चों भारतीय झंडे में चक्र का रंग है, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है बच्चों, सोचिए, है ना। ये 2017 का सेट है, इसमें ऐसा भी क्वेश्चन पूछा गया है कि हमारे देश का झंडा बच्चों में कितने कलर हैं, जैसे ऊपर में केसरिया सेफ्रॉन, बीच में क्या है बच्चों हमारा <coughs> चक्र, और नीचे है ग्रीन, है ना बच्चों बताइए, नीचे क्या है हमारा हरा हरा, क्या है नीचे, क्या है यहाँ पे हरा हरा है, है ना। उसके बाद ऊपर की बात करें कैसा है, केसरिया, क्या है बच्चों केसरिया यहाँ पे, और बीच में जो है वो है नीला नीला, क्या है नीला नीला बच्चों चक्र, 24 स्टॉक्स है बच्चों, तो याद रखिएगा क्या है नीला नीला। तो ये ऐसे क्वेश्चन पूछेगा जो होता क्या है, इस टाइप के क्वेश्चंस क्यों देते हैं एग्जाम में, इस टाइप के क्वेश्चन इसलिए दिया जाता है बच्चों कि रीजन क्या है कि आप जब एग्जाम देके बाहर निकलेंगे ना तो ऐसा तुच्छा क्वेश्चन दे देगा, तो बाहर आके आप बोलिएगा कि अरे आयोग ने बहुत आसान क्वेश्चन सेट किया, लेकिन इन सब क्वेश्चन पे खेल नहीं होता है, क्योंकि इन सब क्वेश्चन का जवाब हर बच्चा देगा। तो ये है दूध भात। दूध भात जानते हो बच्चों, बिहार में जिसका कोई वैल्यू, जैसे हम लोग गेम खेल रहे हैं, बड़े बड़े लोग क्रिकेट खेलते हैं तो वो बचवा के बोलता है भैया हम भी खेलेंगे हम भी खेलेंगे, तो उसको बोलते हैं दूध भात। दूध भात क्या होता है कि उसको आउट हो रन बनाए को मतलब नहीं, तो ये दूध भात वाला क्वेश्चन था, क्या था दूध भात। वंदे मातरम का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया? Who translated Vande Bharat in English? अंग्रेजी में वंदे भारत का ट्रांसलेशन कौन किया था, कौन? पहला ऑप्शन है बंकिम चंद्र, बंकिम चंद्र, रविन्द्रनाथ टैगोर, अरविंदो घोष, सत्यजीत रे। तो वंदे भारत का अंग्रेजी में <coughs> कौन किया था बच्चों, जल्दी बताइए। अरे दूध भात लोग जल्दी बताइए, फटाफट आंसर दीजिए बच्चों, एकदम हाली हाली एकदम स्पीड में एकदम जल्दी बताइए।
आवाज नहीं है सर, जिसका इसको आवाज नहीं आ रहा उसका हेडफोन खराब हो गया है, अपने हेडफोन का जांच करवाएं, हो सकता है आपको सुनाई ना दे रहा होगा। तो अंग्रेजी अनुवाद इसका किए थे कौन? अरविंदो घोष ने। कौन किए थे बच्चों? अरविंदो घोष साहब ने वंदे मातरम का अंग्रेजी अनुवाद किए थे, यही है बच्चों। और अगर पूछेगा बच्चों अरविंदो घोष तो इंग्लिश ट्रांसलेट किए थे, लेकिन अगर पूछेगा कि वंदे भारत देने वाले कौन थे? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, ठीक है बच्चों, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, ठीक। वंदे मातरम आता ही होगा आप लोगों को, स्कूल में प्रेयर भी होता था। अगला बच्चों, एक चैत्र पर्याय पड़ता है, पूछा बच्चों चैत्र महीना, जानते हैं चैत्र महीना जो होता है बच्चों यूजुअली फॉल इन चैत्र महीना। हिंदी का कैलेंडर बहुत लोगों को नहीं आता है, सबको आता है जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। और कोई किसी को देखें ऐसा बोलते हुए कि मेरा बर्थडे जो चैत में है, तो बहुत कम लोग, मम्मी लोग या दादी लोग घर में बोलती होगी, है ना, मम्मी लोग दादी लोग बोलती होगी। अरे श्रेया राज पढ़ लीजिए। <laughs> नहीं, केवल पढ़ाई पे फोकस करा, नहीं तो बहुत गुस्सा मारब। क्लियर? क्या बोलेंगे बच्चों? चैत्य यूजुअली फॉल इन चैत्य, हिंदू कैलेंडर जानते हैं बच्चों, हिंदू कैलेंडर में जनवरी में पड़ता है, अप्रैल में पड़ता है, मार्च 22 से या मार्च किसमें बच्चों? चैत्य महीना। एक बार कैलेंडर देखिए पहले, देखिए ये है बच्चों जनवरी, फरवरी, मार्च, हिंदी में, अच्छा इंग्लिश वाला आ गया, हिंदी वाला टाइप नहीं हुआ, ठीक है, हिंदी में कन्वर्ट करते हैं उसको बच्चों हम लोग। तो यहाँ पे क्या होगा, मार्च से स्टार्ट होता है बच्चों, ऐसे अप्रैल से पड़ता है बच्चों चैत्य, अप्रैल में चैती दुर्गा पूजा मनाते हैं, है ना। तो इसका ऑप्शन क्या हो जल्दी बताइए, क्या होगा बच्चों? जनवरी, अप्रैल, फरवरी या मार्च? अच्छा फरवरी में होता है होली, और होली को बोलते हैं फागुन। क्या बोलते हैं बच्चों? फागुन बोलते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन है क्या, एक एक चैत्र प्राय मतलब एक तारीख जो चैत्य होता है वो कहाँ पड़ता है? तो इसका ऑप्शन क्या होगा? अप्रैल में। अब बच्चों यहाँ पे कंफ्यूज कर दिया है, अगर केवल चैत्य पूछता तो हम लोग अप्रैल कह देते हैं, लेकिन यहाँ पे एक तारीख बोल रहा है, एक चैत्र कब पड़ता है, तो एक चैत्र कभी कभी मार्च में भी पड़ जाता है, कभी कभी मार्च में भी पड़ता है चैत बच्चों, चैत कभी कभी मार्च के एंड से भी शुरू हो जाता है। तो ये क्वेश्चन बच्चों डिपेंड करेगा, अगर एक नहीं पूछेगा तो अप्रैल बोल देंगे, अगर एक पूछेगा तो मार्च 22 बोलेंगे। ये क्वेश्चन थोड़ा कंफ्यूजिंग है, ठीक है, 2017 का सेट है, चलिए इसको देखेंगे आगे। अगला देखिए, सत्यमेव जयते यहां से लिया गया है, पूछा जा रहा है सत्यमेव जयते is taken, सत्यमेव जयते मतलब अच्छे से काम करेंगे, चोरी चपाटी नहीं करेंगे। तो सत्यमेव जयते जो है कहां से लिया गया है? ऑप्शन है बच्चों गीता, मुंडक उपन्यास, रामायण या मनुस्मृति। कहां से लिया गया सत्यमेव जयते? Satyameva Jayate is taken from, option number one है हमारा कौन? गीता, मुंडक उपनिषद या फिर बच्चों रामायण या मनुस्मृति। क्या होगा?
Very good, option number B, B for Bombay is the, यानी दो क्या होगा, मुंडक स्मृति उपन्यास इज द करेक्ट आंसर। अगला, मार्च 2016 में गतिमान एक्सप्रेस की पूर्व परीक्षण यात्रा दिल्ली और किस शहर के बीच में की गई थी? In March 2016 the pre test journey of Gatimaan Express between Delhi and which city. Gatimaan क्या बच्चों, एक समय गतिमान ट्रेन को इंडिया का फास्टेस्ट ट्रेन कहा जाता था। क्या बच्चों, फास्टेस्ट ट्रेन, लगभग ये 160 किलोमीटर के स्पीड से चला था। कहां से बच्चों, दिल्ली से लेकर कहां तक, आगरा तक चला था। कहां चला था, दिल्ली से आगरा तक का, है ना। और अभी जो बच्चों चल गया है कौन, वंदे भारत एक्सप्रेस। ये है बच्चों वंदे भारत एक्सप्रेस। क्या है, वंदे भारत एक्सप्रेस। जो लोग बिहार वाले होंगे बच्चों, बिहार को वंदे भारत एक्सप्रेस मिल गया, पटना से रांची के लिए एक वंदे भारत एक्सप्रेस मिला हुआ है, दूसरा मिला हुआ है जो पटना से कोलकाता, तो दो मिल चुका है। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए आपका कि करंट जब बिहार पुलिस में जो जो बच्चे जा रहे हैं, अगर पूछ देगा वंदे भारत एक्सप्रेस कितना हो गया, तो वंदे भारत एक्सप्रेस दो चला है, एक चला है कहां बच्चों, बिहार में, बिहार में दो दिया, पटना से रांची और पटना से कोलकाता के लिए, ठीक। और ये वंदे भारत एक्सप्रेस बच्चों पहली बार कहां चला था, अगर पूछ देगा तो वाराणसी से। कहां चला था बच्चों, वाराणसी से चला था, कहां तक, दिल्ली तक के लिए, ठीक। क्लियर। आठ घंटे की जर्नी होती है, कितने घंटे की, आठ घंटे की जर्नी है बनारस से दिल्ली के बीच में। क्लियर। दो तरह के टिकट होता है इसमें, इकोनॉमिक क्लास और बिजनेस क्लास। महंगा है, स्टूडेंट लोग के लिए थोड़ा सा दिक्कत है, पैसा कहां से लगा, हमारे जैसे गरीब के लिए दिक्कत है, आप लोग तो पैसे वाले हैं, आप लोग जा सकते हैं वंदे भारत पे, खाना वाना का लुत्फ लीजिए। अगला, तमिलनाडु में पाए जाने वाली मुख्य जनजाति है, the main, the main tribe found in Tamil Nadu. जनजाति क्या होता है, जनजाति मतलब शेड्यूल्ड ट्राइब, जिसकी जनसंख्या बहुत कम है उन्हें बोलते हैं क्या हम लोग, जनजाति। जनजाति में बच्चों पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा जनजाति तमिलनाडु की मुख्य जनजाति है। मतलब एक बात तो हमें और करना है बच्चों कि आगे चलकर टेन प्लस टू में एक ट्रिक दे दूंगा मैं आपको, किसकी ट्रिक, जितनी भी जनजाति है ना उसका एक ट्रिक बता दूंगा, उस ट्रिक से आप लोगों का खेला हो जाएगा खत्म। क्लियर, ठीक है। अभी अभी बिहार पुलिस का मैराथन चलवा रहे हैं बच्चों, वो खत्म है। सवा ग्यारह बजे मेरे साथ जुड़ सकते हैं आप लोग। बिहार पुलिस के मैराथन ये शनिवार तक चलेगा, तोड़ेंगे नहीं तो छोड़ेंगे नहीं, है ना, ठीक। सैटरडे तक चलेगा, सैटरडे तक मतलब मंडे से स्टार्ट हो गया, दूसरा दिन था, है ना। कोई बात नहीं, इस साल पढ़ लीजिए, इस साल डाटा थोड़ा मत बचाइए, आज थोड़ा सा कम बात कर लीजिएगा फोन पे, डाटा वाटा कम यूज के लिए, यूट्यूब वीडियो कम देख लीजिएगा, अभी पढ़ लीजिए। चलिए बताइए बच्चों कौन था, इरुला। इरुला जो है बच्चों ये तमिलनाडु की एक बहुत फेमस जनजाति है। थ्योरी क्लास लाएंगे बहुत जल्दी, टेंशन मत लीजिए। अगला, जरवार जनजाति यहां पर पाई जाती है, Jarwar tribe is found in. देखिए बच्चों एक बात देख रहे हैं ना कि आपको बिहार SSC 10+2 की अगर तैयारी करनी है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जनजाति पे विशेष ध्यान देना है बच्चों। जनजाति से क्वेश्चन आ रहा है, लेटेस्ट में कौन ट्रेन कहां से चला है ये भी क्वेश्चन आ रहे हैं, तो ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे।
क्लियर? ओ अच्छा, चलिए कुछ लोग बोले ओ अच्छा, ठीक है। चलिए बताइए बच्चों ये कहाँ का, ये है अंडमान एंड निकोबार की जनजाति को हम लोग कहते हैं क्या, जारवा ट्राइब। जारवा ट्राइब ऐसे है बच्चों, देखिए है ना, आ, आप ही लोग ऐसा लग रहा है हु ले लाला हु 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 ना बच्चों, तो जरवार। एक बात बच्चों, लक्षद्वीप के समय में देखिए हमारे भारत में यहाँ पे बच्चों इधर है हमारा बंगाल की खाड़ी है, बे ऑफ बंगाल, इधर है अरेबियन सी, और इधर है हमारा कौन, सॉरी नीचे लिख दिए इंडियन ओशियन, नीचे क्या है बच्चों इंडियन ओशियन, और इधर है अरब सागर। तो अब क्या यहीं पे बच्चों लक्षद्वीप है, और यहाँ पे क्या अंडमान एंड निकोबार है, बे ऑफ बंगाल में अंडमान निकोबार, तो जनजाति वगैरह पाया था। एक बार एक कैमरा मैन आया था बच्चों, है ना। अच्छा बिहार SSC का प्लेलिस्ट बनवा दीजिए, अभिषेक कुमार रॉय, ठीक है बन जाएगा, टेंशन मत लीजिए। तो बच्चों एक बार कैमरामैन आया था, कैमरामैन फोकस कीजिए, तो क्या किया बच्चों, जाके नाव पे बैठ के लक्षद्वीप के साइड जाके हीरो बन रहा था, बस वहां के ट्राइब लोग उसको मार दिया, है ना। तो ज्यादा कैमरामैन फोकस करेगा तो भी दिक्कत है। क्लियर? खूब चला हुआ टैगलाइन अभी। अगला, आनंद मठ के लेखक थे, the author of the Anand Math, Tilak, Bankim Chandra Chatterjee, Sarat Chandra या टैगोर। जल्दी बताइए। नॉर्थ सेंटाइल, अच्छा क्या बता रहे हैं आप लोग सर, प्लेलिस्ट बना दीजिए। प्लेलिस्ट बन जाएगा, एक ही बात को आप जल्दी जल्दी बतावा आंसर का हुई एकरा के आंसर। क्वेश्चन बा कि आनंद मठ के लेखक थे, पहला है तिलक, बंकिम चंद्र चटर्जी, शरत चंद्र या टैगोर। कौन थे? बंकिम चंद्र चटर्जी बच्चों, ये थे लेखक किसके? हमारे आनंद मठ के, ठीक है, आनंद मठ के, ठीक है, आनंद मठ के। अगला बच्चों, अगला बताइए, who has written Odyssey of hope. कह रहा है बच्चों question, the Odyssey of hope किसने लिखी है? G W Bush, Manmohan Singh, Obama या विलियम बिल क्लिंटन। देखिए बच्चों क्वेश्चन यहाँ पे बुक से भी आ रहा है, कल भी हम लोग सेट देखे थे कि किताब से भी क्वेश्चन आता है बच्चों, ट्राइब से भी क्वेश्चन आ रहा है। हम लोग को स्ट्रेटजी ऐसे तैयार करना है कि ये सब चीजें भी पढ़ना है हमें। स्पोर्ट्स से भी क्वेश्चन आते हैं बच्चों, यहाँ पे लेटेस्ट करंट अफेयर से भी क्वेश्चन आया, चाहे ट्रेन का करंट अफेयर किसी चीज का हो। तो यहाँ पे द ओडोसिटी ऑफ होप के लेखक कौन थे? तो इसके थे बच्चों कौन? अरे हो गया, कैमरा वन फोकस को सर आ रहे हैं, सिंह मार रहे हैं गुस्सा अभी, जल्दी बताइए क्या होगा? जी जी डब्ल्यू बुश, ओबामा, इसके लेखक कौन थे बच्चों? ओबामा, है ना, बराक ओबामा। कौन थे बच्चों? यही है Barack Obama. Barack Obama the Odyssey of the hope के लेखक थे। बराक ओबामा दो बार लगातार वहां के रहे थे राष्ट्रपति अमेरिका के। और जैसे हमारे देश में राष्ट्रपति साहब जो रहते हैं वो पांच साल के लिए रहते हैं, लेकिन अगर अमेरिका में राष्ट्रपति की बात करेंगे तो अमेरिका के राष्ट्रपति मात्र रहते हैं कितने साल के लिए? कितने साल के लिए बच्चों? चार साल के लिए। चार साल में उनका कार्यकाल बदल जाता है। हमारे यहाँ कार्यकाल कितना चलता है? पांच पांच साल वाला। क्लियर?
अगला, समय का वर्णन करते हुए शब्द संक्षेप एडी का अर्थ क्या है? What is the meaning of the word abbreviation AD describing describing time. चलिए तो एडी एक होता है जो बीसी और एक होता है एडी। एक बार समझा देता हूं मैं, ध्यान समझिएगा। मैथ में आप लोग कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़ते हैं, इधर होता है एक्स, इधर होता है माइनस एक्स, इधर होता है वाई और इधर होता है माइनस वाई, इधर होगा minus one, minus two, minus three, minus four, dot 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 बढ़ता जाएगा। इधर होगा वन, टू, थ्री और फोर और कितना होगा बच्चों फाइव, ऐसे बढ़ता जाएगा। ऊपर भी होगा वन टू और नीचे होगा माइनस वन माइनस टू। अच्छे बच्चों ध्यान से समझिएगा, जैसे मैं कहता हूं यहां पे होगा माइनस फोर, अगर इसको मैं लिखूं तो क्या लिखूंगा माइनस फोर, अगर इसको लिखूंगा क्या लिखूंगा माइनस थ्री। लेकिन यह माइनस के जगह पे अगर हिस्ट्री में पढ़ेंगे तो माइनस की जगह पे आता है बीसी, क्या आता है बिफोर क्राइस्ट, क्या आएगा बच्चों बिफोर क्राइस्ट। और यहां जैसे प्लस वन प्लस टू लिखें तो यहां पे बोलेंगे प्लस टू, तो प्लस के जगह पे आएगा टू एडी, क्या आएगा बच्चों टू एडी। तो माइनस वाले को बोलते हैं बीसी और इधर वाले को बोलते हैं एडी, एनो डोमिनी और बिफोर क्राइस्ट। तो यहां पे ऑप्शन क्या होगा Anno Domini is the two is the correct answer, ठीक है, क्लियर बच्चों, Anno Domini is the correct answer, clear. एक चीज और रखिएगा याद, आया समझ में, एनो डोमिनी क्या है समझ में आया? जैसे अगर आपको कोई पूछे, अगर मान ले कोई लिख दे 500 बीसी और लिख दे क्या 400 बीसी, तो इन दोनों में बड़ा कौन होगा? इन दोनों में बड़ा बीसी होगा, क्योंकि हम लोग माइनस की तरफ से प्लस की तरफ बढ़ रहे हैं। लेकिन यहीं पे अगर लिख देगा 500 एडी और लिख दे पांच चार सौ एडी, तो इन दोनों में बड़ा कौन होगा? 500। समझ में? इधर से नेगेटिव से पॉजिटिव जाते हैं हम लोग, तो बीसी हो गया बिफोर क्राइस्ट, एडी हो गया एनो डोमिनी। अगला, सत्रह शहीदों का दिवस कब मनाया जाता है? सॉरी, क्वेश्चन नंबर सत्रह है, शहीदों का दिवस कब मनाया जाता है? When is the martyrs day celebrated? शहीदों का दिवस कब मनाया जाता है बच्चों? इस दिन बहुत हमारे देश के तीन युवा को फांसी दे दी गई थी। अब हिंट दे दी, अब बताइए। लक्ष्मी सिंह बता पूछ रही है सर फिर से बता दीजिए, क्या फिर से बता दें? ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, अभी क्वालिटी चेंज हो जाएगा जब मैं अपना क्वेश्चन टाइप करवाऊंगा ना अच्छा वाला, तो थोड़ा चेंज होगा, ठीक है। बीसी होता है बच्चों बिफोर क्राइस्ट, यीशु मसीह के जन्म के पहले, और एडी होता है यीशु मसीह जन्म के बाद, यानी एनो डोमिनी, वही पूछा था, ठीक। तो सत्रह नंबर क्वेश्चन है बच्चों, मार्टियर्स डे कब मनाते हैं? तीस जून, पांच फरवरी, या फिर ऑप्शन ही गलत दे दिया क्या बच्चों यहाँ पे? जल्दी बताइए क्वेश्चन।
शहीद दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी कब मनाएंगे शहीद दिवस? अच्छा जो इसमें भी क्वेश्चन में थोड़ा सा कंफ्यूजन लगा डाल रहा है। ऐसे हम लोग मार्टियर्स डे जो मनाते हैं बच्चों, ये मार्टियर्स डे जो शहीद दिवस मनाते हैं ये 23 मार्च को। क्या बच्चों? 23 मार्च को। इसका रीजन क्या था ना कि भगत सिंह वगैरह को फांसी दे दी गई थी। क्या दे दी गई बच्चों? भगत सिंह वगैरह को फांसी। ये क्वेश्चन बच्चों सरकार आयोग के द्वारा सेट किया हुआ है, जो आयोग ने जैसे क्वेश्चन दिया था उसी क्वेश्चन को मैं एडिट करके लाया हूं, ठीक है। तो अगर पूछे बच्चों मार्टियर्स डे शहीद दिवस, तो इसमें भी ऑप्शन में 5 फरवरी, 14 फरवरी, 30 जनवरी और 30 जून दे दिया बच्चों। तो ये ऑप्शन शायद मुझे गलत होगा। शहीद दिवस मार्टियर्स डे मनाते हैं बच्चों कब? 23 मार्च को या 30 जनवरी, 23 मार्च। तो ऑप्शन में गलती था बच्चों वहां पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अपने मोबाइल फोन के ना पहुंच ना होने मतलब एक्सेस खोने का डर डैश कहलाता है। The fear of not having access to one's mobile phone is called. जैसे बच्चों मेरे पास अगर फोन है, जैसे आपके पास अगर फोन है और मेरा फोन मान लीजिए कहीं पड़ा हुआ है, तो मेरा फोन कहीं रखा हुआ है, हम अपने फोन तक नहीं पहुंच पा रहे हैं, तो उसके डर को क्या कहेंगे? क्वेश्चन क्या बोला बच्चों? समझ में बच्चों डाउट क्वेश्चन। इसके पहले वाला क्वेश्चन में क्या था? टाइपिंग एरर था थोड़ा सा, ठीक है, मतलब टाइपिंग सरकार आयोग की तरफ से क्वेश्चन एरर था। क्लियर? क्वेश्चन कह रहा है बच्चों अगर आपके पास फोन है और अपने फोन तक आप अगर नहीं पहुंच पाते हैं, हाँ अगर क्वेश्चन बच्चों इस केस में पूछ दिया है ना कि महात्मा गांधी की हत्या को लेके पूछ दिया है तो वो केस अलग है। अगर महात्मा गांधी की हत्या को लेके पूछ दिया तो अलग है। क्लियर? क्लियर बच्चों? क्वेश्चन में देखिए कंफ्यूजन है। अगर बच्चों सुनिए ध्यान से, ये क्वेश्चन सही अगर ऐसे बात करेंगे, अगर यहीं पे बच्चों पूछ देता गांधी जी की हत्या कब हुई थी, किसकी? गांधी जी की हत्या कब हुई थी, तो गांधी जी की हत्या कब हुई थी? 30 जनवरी को। अगर इस सेंस में मार्टियर्स डे भी मनाएंगे तो 30 जून हो जाएगा, और अगर भगत सिंह वाला बात करेंगे तो उसका मार्टियर्स डे कब हो जाएगा? 23 मार्च को। तो मार्टियर्स डे बहुत तरह के आते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। अगर गांधी जी की हत्या को देखेंगे तो वो कर सकते हैं, लेकिन अगर भगत सिंह वाला हत्या मानेंगे तो मार्टियर्स डे इसका एग्जाम हो जाएगा, ठीक है। इसका अभी बच्चों जितने भी बिहार में एग्जाम आ रहे हैं ना, उन सारे एग्जामिनेशन बहुत जल्दी हो जाएगी, वो सारा एग्जाम बहुत जल्दी होगा। इसका रीजन क्या है? क्योंकि चुनाव है 24 में, उसके पहले ही सब कर देगा। अगला बच्चों क्या मोबाइल फोन तक, तो कितना खतरनाक बात बच्चों, अगर हम अपने मोबाइल फोन तक नहीं पहुंच पाते तो हमारे साथ क्या होता है? डर होता है, और उसी डर को बोलते हैं नोमोफोबिया। क्या बोलते हैं बच्चों? नोमोफोबिया, याद रखिएगा, ठीक है। एन से रखिएगा बच्चों नोकिया का फोन, ठीक है, याद का तरीका नोकिया नोमोफोबिया, ठीक है। नोकिया मतलब मोबाइल का फोन और नोमोफोबिया नोकिया, ठीक है, याद रखिएगा।
ठीक, तो बहुत खतरनाक बीमारी है बच्चों, जब क्या होता है फोन तक हम नहीं पहुंच पाते। एक बार एक लड़की बच्चों ऐसे फोन चलाते हुए रोड पे जा रही थी, और अगर देखिएगा रोड सब पे तो गटर बनाता है नाला बच्चों, इस तरह ढक्कन लगाता है रोड पे, है ना, और ये ढक्कन खुला हुआ था, तो मोबाइल चलाते चलाते जा रही थी और उसी नाला में गिर गई थी, न्यूज में आया था बच्चों। और जब बाहर निकली तो उसका नाला का पानी उसका रंग सेम हो गया था। तो इसलिए बच्चों रोड पे जब भी चलाएं तो मोबाइल ना चलाए, वो ज्यादा दुर्घटना हो जाता है। ठीक, आगे सत्यजीत रे द्वारा निर्देशित सर्वप्रथम चलित फिल्म कौन सी थी बच्चों? The first film directed by Satyajit Ray, Aparajito, Aquarium, Charulata या पाथर पंचली। <coughs> जल्दी बताइए बच्चों। सत्यजीत रे बच्चों बंगाल से आते थे और इन्होंने बहुत अच्छा वो फिल्म के जगत में बहुत अच्छा काम किया था। तो क्वेश्चन पूछ रहा है the first film directed by Satyajit Ray was, पहला फिल्म, जल्दी बताइए बच्चों जल्दी से, सत्यजीत रे ने जो पहला फिल्म बनाया था कौन सा था बच्चों? कौन था? पत्थर पंचली, चारुलता, एक्वेरियम या अपराजितो? चारुलता बच्चों, वेरी चारुलता नहीं सॉरी, पत्थर पंचली। कौन होगा? पत्थर पंचली जो थे सत्यजीत रॉय द्वारा पहला फिल्म नजर आई था। अच्छा बच्चों ये नोमोफोबिया का बच्चों एक इमेज यहाँ पे उल्टा दिया गया था, जैसे फोन नहीं पहुंच पाना उसी का इमेज दिखा रहा है, ठीक है। <coughs> ये नाला में गिर जाना बच्चों, इसलिए नहाते हुए फोन करना। आजकल लोग क्या करते हैं बच्चों, बाथरूम में चले जाते हैं, वहां भी दो दो घंटा लेके फोन बैठ जाते हैं, तो ऐसा काम ना करें, ठीक। अगला, भारत के सबसे बड़ा संग्रहालय कहां पर है? Where is the largest museum of India? ये सब क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आया हुआ है, जल्दी बताइए बच्चों। अगर पूछ दे कि भारत का सबसे बड़ा पुस्तकालय लाइब्रेरी कहां पे है, तो वो होगा दिल्ली, मुंबई, कोलकाता या फिर बिहार। कहां होगा बच्चों? कोलकाता में। कहां होगा? कोलकाता में। और कोलकाता का कल क्वेश्चन आया था, Kolkata is known as city of palace. क्या कहते हैं इसको? सिटी ऑफ पैलेस के नाम से भी जानते हैं। अगला, पंचतंत्र किसने लिखा था? Who wrote Panchatantra? Panchatantra से क्वेश्चन कल भी आया था बच्चों, कल वाले स्टेट में, कि पंचतंत्र को 40 अन्य भाषाओं में कन्वर्ट किया गया है। तो पूछा गया था क्वेश्चन है कि कौन सा बुक को सबसे अधिक भाषाओं में कन्वर्ट किया गया था, तो पंचतंत्र था। कौन लिखा? विष्णु शर्मा या फिर बच्चों ईश्वर कृष्ण, विशाख दत्त या वाराहमिहिर? कौन लिखे बच्चों जल्दी बताइए। पंचतंत्र के लेखक कौन है? पंचतंत्र बच्चों कल भी क्वेश्चन आया था, पंचतंत्र ऑथर, जल्दी जल्दी बताइए कौन लिखे हैं। कल भी क्वेश्चन बताए थे बच्चों, विष्णु शर्मा। कौन लिखे हैं बच्चों? विष्णु शर्मा ने पंचतंत्र लिखे हैं। पंचतंत्र में वही कहानियां हैं बच्चों, हाथी घोड़ा बैल चूहा की कहानियां, मतलब अच्छी अच्छी कहानियां, जिससे हर कहानी के बाद एक मॉरल ऑफ द स्टोरी मिलता था बच्चों। मॉरल स्टोरी क्या, हर कहानी के बाद स्कूल में बताया था अच्छा ऐसा नहीं करना चाहिए, लालची नहीं बनना चाहिए, है ना, इस टाइप का, लोमड़ी और कौवा की कहानी, है ना, ठीक। अगला, कौन उसके आयुर्वेदा का ज्ञान के लिए प्रसिद्ध था? मतलब who was the famous for his knowledge of Ayurveda. इन चारों पांच चारों ऑप्शन में आयुर्वेदा का ज्ञान के लिए कौन फेमस थे? तो यहाँ पे पहला आर्यभट्ट, ब्रह्मगुप्त, धनवंतरी या भास्कर। अरे जो बिहार पुलिस का बैच अभी तुरंत करके आए हैं उनके लिए इंफॉर्मेशन दे दी गई है कि आपके लिए पीडीएफ तैयार हो रहा है, थोड़ा सब्र करें, वो पीडीएफ पांच घंटे की है, उसे कंप्रेस करके देंगे, नहीं तो वो ना तो कहीं आपको टेलीग्राम पे भी नहीं जाएगा क्योंकि इस लेंथ इज टू लॉन्ग। क्योंकि क्लास कंटिन्यू चलती है बच्चों, पहले स्टार्ट होती है मेरे क्लास से सवा ग्यारह बजे जीएस, फिर उसके बाद करंट अफेयर आता है, उसके बाद आता है इंग्लिश, उसके बाद आता है कौन, मैथ्स आते वाले सर आते हैं, उसके बाद हिंदी वाले सर आते हैं। तो वो पांच घंटे का पीडीएफ को कंप्रेस किया जाएगा, टीम काम कर रही है, बोल चुके हैं टीम काम कर रही है, आपको पीडीएफ मिल जाएगा, सब्र रखिए। अब पीडीएफ की जरूरत ही नहीं है अगर क्लास में आके आप लोग क्लास करते हैं तो, है ना। तो क्या हो बच्चों, इसके कौन सा आयुर्वेदा के थे? धनवंतरी। कौन थे बच्चों? धनवंतरी जो है ना, इनको आयुर्वेदा का बहुत अच्छा ज्ञान था, तो आयुर्वेदा में इनके ज्ञान को माना जाता था। ठीक, आईपीएल का आरंभ कब हुआ था बच्चों? When did IPL started? चलिए बताइए बच्चों, आईपीएल देखते हैं, इंडियन प्रीमियर लीग अभी प्रेजेंट में टाटा इसका फ्रेंचाइजी कर रहा है और इस साल जीतने वाले चेन्नई थे, इसके पहले जीता था गुजरात टाइटंस, है ना बच्चों। तो आईपीएल में सबसे सक्सेसफुली कौन कर दिया है? अभी टाइटल दो लोग, मुंबई भी बच्चों पांच बार शायद जीत चुका है और सीएसके भी। सबसे पहला वाला राजस्थान रॉयल्स जीते थे, कौन जीते थे? राजस्थान रॉयल्स। तो पूछ रहा बच्चों, आईपीएल की शुरुआत 2008 में हुई थी, कब हुई थी? 2008 में हुई थी। और जो अभी करंट में जो जीते थे वो सीएसके धोनी सब, कौन जीते बच्चों? धोनी, है ना, 2023 वाला जीते धोनी। और 2022 का बोलेंगे तो गुजरात टाइटन जीटी, कौन जीते बच्चों? जीटी। और अगर पहला पूछेगा सबसे पहला कौन जीता था तो वो राजस्थान, कौन जीता बच्चों? सबसे पहला राजस्थान रॉयल्स, ठीक है, राजस्थान रॉयल्स जब उस समय शेन वॉर्न उसके कैप्टन हुआ करते थे। क्लियर? ठीक, अगला नेक्स्ट, किसका उपनाम द वॉल है? Whose nickname is the wall. एक क्वेश्चन बच्चों क्रिकेट से भी आ रहा है, किससे आ रहा है? क्रिकेट से भी क्वेश्चन एग्जाम में देखा जा रहा है, मतलब स्पोर्ट्स से भी क्वेश्चन एग्जाम में आपके आने के चांसेस बन रही है, तो स्पोर्ट्स भी ध्यान देना है। ये स्ट्रेटजी तैयार हो रहा है बच्चों आप लोग के लिए, है ना। कोई पूछ रहे हैं सर आप कहां से हैं गुरुजी? मैं इसी धरती से हूं। <laughs> जल्दी बताइए जल्दी, शोएब अख्तर को, सचिन तेंदुलकर को, कपिल देव को या राहुल द्रविड़ को? इसका हिंट देता हूं मैं, अभी करंट में इंडियन क्रिकेट टीम के ये कोच के रूप में काम कर रहे हैं। किसके रूप में काम कर रहे हैं? कोच के रूप में काम कर रहे हैं। द वॉल के नाम से जाने जाते हैं कौन? राहुल द्रविड़। क्यों राहुल द्रविड़ को द वॉल कहते हैं? क्यों राहुल द्रविड़ बच्चों आ, कोई भी बॉलिंग करने आता था तो वो कुछ नहीं करते, बॉल को रोकते, कड़ाक से रोकते थे, मतलब रोकने का ज्यादा डिफेंड करते थे, मतलब बॉल विकेट तक पहुंचता नहीं था। शोएब अख्तर बच्चों बॉलिंग करने जब आता था ना तो वो एक किलोमीटर का <laughs> मतलब बहुत लंबा रन अप लेके दौड़ते दौड़ते आता था, बॉल को मारता था कि विकेट ले लेंगे राहुल द्रविड़ का, राहुल द्रविड़ रोक देते थे, डिफेंड करते थे, इसलिए इनको बोलते थे द वॉल, इनको आउट करना पॉसिबल नहीं था। अगला, रेड क्रॉस का मुख्यालय कहां पर है? Where is the headquarter of Red Cross? Red Cross एक इंटरनेशनल संस्थान है बच्चों जो अवेयर करती है लोगों को अलग अलग चीजों को लेकर। चाइल्ड मैरिज हो गया, या फिर बच्चों रेड क्रॉस ऑर्गेनाइजेशन भी देखेंगे इस टाइप का, एड्स का जो होता है सैम्बल इस टाइप का रिबन हो गया है ना, ड्रंक एंड ड्राइविंग हो गया, इन सब के लिए काम करती है रेड क्रॉस संस्थान। तो यहाँ पूछ रहा है बच्चों रेड क्रॉस का कहाँ है, तो पूछ रहा है बच्चों स्विट्जरलैंड में, यूके में, ऑस्ट्रेलिया में या स्वीडन में। जल्दी बताइए। <coughs> रेड क्रॉस का मुख्यालय कहाँ है, जल्दी बताइए। रेड क्रॉस के मुख्यालय, ये सब नहीं बताइए तो मारे जाएंगे बच्चों। रेड क्रॉस के ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर जल्दी से। ए ए ए कर रहे हैं कुछ लोग, बी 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 कर रहे हैं कुछ लोग, सी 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 कर रहे हैं कुछ लोग, जल्दी बताइए रेड क्रॉस का ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर जल्दी से। स्विट्जरलैंड, क्या है बच्चों? स्विट्जरलैंड में इसका क्या है, हेडक्वार्टर है, ठीक है, याद रखिएगा। अगला, जिन्हें मुगल वंश के संस्थापक के रूप में जाना जाता है, who is known as the founder of Mughal dynasty. देखिए बच्चों इसका हिंट देता हूं कि 1526 में भारत में एक युद्ध हुआ था दो लोगों के बीच में, एक थे इब्राहिम लोदी, क्या था बच्चों? इब्राहिम लोदी, और एक का नाम था बच्चों क्या, डैश, जो आंसर होगा। इन दोनों के बीच में लड़ाई हुई थी। उस समय इब्राहिम लोदी के पास एक लाख सेना हुआ करती थी और उस समय क्या बच्चों, बाबर के पास मात्र दस हजार सेना था, लेकिन वो दस हजार सेना जो है ना एक लाख सेना पे हावी पड़ा था और पानीपत की प्रथम लड़ाई में इसे हरा दिया गया था। बाबर और किसके बीच में, इब्राहिम लोदी के बीच में हुई थी, है ना बच्चों। और क्या हुआ था कि बाबर को ही, उसके बाद बाबर ने क्या किया था, देश में, हिंदुस्तान में मुगल साम्राज्य का नींव रख दिए थे और देश में हो गया, है ना। तो इसीलिए बच्चों हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस क्यों कर रहे हैं, आप लोग को बना रहे बाबर कि आप लोग भी क्या कीजिए कि रणनीति तैयार कीजिए और फिर दुश्मन को मारेंगे। अगला, अकबर के राज दरबार में कितने रत्न थे? How many gems were there in Akbar court? Akbar के पास थे रतन बच्चों, जिनको वो बहुत मानते थे, उनको हर तरह के काम काज वगैरह करने में मदद करते थे, डिसीजन लेने में वगैरह वगैरह। तो अकबर के कितने रत्न थे जल्दी बताइए। पहला है सात, नौ, सौ, चौबीस। सौ तो बच्चों क्या था, सौ थे, आ, किसके भाई थे सौ बताइए?
ये बिहार एक थे बच्चों बहुत फेमस, जिन्होंने बौद्ध धर्म को अपना लिया था, उनके सौ भाई थे अशोका के। किसके? अशोका के। तो अगर हम लोग बोलेंगे कितने नवरत्न थे अकबर के, तो नौ रत्न। नवरत्न को अगर देखिएगा इनका, तो नवरत्न में कौन है? अबुल फजल। कौन है बच्चों? पहला हो गया अबुल फजल, दूसरा हो गया तानसेन। तानसेन सिंगर थे और ये बच्चों ऐसा राग गाते थे वर्षा करवाते थे। तीसरा कौन है बच्चों? राजा मान सिंह। चौथा है बच्चों फैजी। पांचवा बच्चों हकीम, उसके बाद पांच छठा है बच्चों को मुल्ला दो प्याजा। कौन है बच्चों? मुल्ला दो प्याजा। सातवां है बच्चों अब्दुल रहीम खाने खाना। आठवां थे बच्चों राजा तोडरमल और नौवां थे बीरबल। अकबर बीरबल की कहानी खूब सुनते होंगे। तो अकबर के टोटल रत्न के नाम कितने हो गए? नौ रत्न। इसके भी चाहे तो आप लोग स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए, आगे चलकर काम आएगा। क्लियर? ठीक, अगला, गोवा से पूर्व पुर्तगालियों की भारत में कौन सी राजधानी थी? Before Goa which was the capital of Portuguese in India? मतलब पुर्तगालियों का कैपिटल पहले गोवा नहीं था। अभी गोवा गए बच्चों, गोवा जाने का सपना सबका होता है, लेकिन गोवा सब नहीं जा पाते, प्लान ही रह जाता है। तो गोवा बच्चों यहाँ पे जो है के पूर्व पुर्तगालियों की भारत में कौन सी राजधानी थी? कोचीन, मद्रास, बंबई या पटना? क्या पटना होगा बच्चों? क्या पुर्तगालियों का? सोच के बताइए। नहीं। तो यहाँ पे क्या था बच्चों? कोचीन। कोचीन जो उनका राजधानी हुआ करता था गोवा के पहले। क्लियर? बाद में इन्होंने राजधानी को कोचीन से कहां लेके गए? गोवा। ठीक, नेक्स्ट, गुरु नानक का जन्म कहां पर हुआ था? क्वेश्चन पूछा बच्चों, where was Guru Nanak born? Guru Nanak का जन्म कहां हुआ था? जल्दी बताइए, गुरु नानक का जन्म कहां हुआ था? Question number 19, where was Guru Nanak born? जल्दी बता दीजिए, जल्दी बता दीजिए। नानकन साहिब एक जगह है बच्चों जो पड़ता है कहां पे? उस समय के पाकिस्तान में। कहां पड़ता है? अभी कहां पड़ता है बच्चों? पाकिस्तान में। तो इनका जन्म हुआ था लाहौर में। कहां बच्चों? लाहौर में। नानका साहिब नाम का एक जगह है, कहां पे? लाहौर में। वहीं पे इनका क्या हुआ था? जन्म हुआ था। ठीक, और कल भी एक सेट में देखे बच्चों कि सिख के दस गुरु होते हैं। कितने गुरु हैं? सिख के दस गुरु हैं और उनसे अक्सर एग्जाम में क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए ध्यान से, सिख के दस गुरु कौन थे? पहले गुरु का नाम था गुरु नानक, दूसरे का नाम था गुरु अंगद, तीसरे का नाम था गुरु अमरदास, चौथे का नाम था गुरु रामदास, पांचवा का नाम था गुरु अर्जन, छठा का नाम था गुरु हरगोविंद, सातवां का नाम था गुरु हर राय, आठवां का नाम था गुरु हरकृष्णन, सात नौवां का नाम था गुरु तेज बहादुर और दसवां का नाम था गुरु गोविंद सिंह जी। और गुरु गोविंद सिंह जी बच्चों से बिहार के भी कुछ ताल्लुक है, बताइएगा बच्चों, है ना। फाउंडर ऑफ सिखिज्म इन्हीं को बोलते हैं। और इन्होंने गुरु नानक ने बच्चों पहली बार लंगर की शुरुआत की। किसकी शुरुआत की थी बच्चों? लंगर की।
अब ये सेट हम करवा रहे हैं, सेट करवा रहे हैं बच्चों आपका, तो ये सेट को देख के आप लोग डिसाइड कीजिए कि कैसा क्वेश्चन इजी होता है या टफ होता है। ये मेरा सेट नहीं है, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन 2017 का सेट करवा रहा हूं मैं, तो ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, तो आपको देख के लग गया होगा कि आपकी तैयारी कैसी है। क्या हुआ सिम्मा पासवान, क्या हुआ सिम्मा पासवान बोले आप गलत बताया रहे हैं सर। कौन सा 10 गुरु थे उनके, क्या गलत हो गया इसमें बताइए। मेरा नाम क्या है, मेरा नाम यहां लिखा हुआ देखिए। अपना नाम लेने के लिए जबरदस्ती कुछ मत पूछा कीजिए। हाँ, बीटेक का बीटेक का बच्चा दरोगा का फॉर्म भर सकता है। क्या क्वेश्चन था बच्चों का, ऑप्शन गलत हो गया क्या? क्वेश्चन पूछा गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था, गुरु नानक देव का पूछा है ना, ठीक तो है बच्चों, गुरु नानक का जन्म। ये क्या गलत हो गया, क्या बोल रहे हैं, बोलना चाह रहे लिखिए फिर से। तलकपुर में इनको बच्चों इनकी मौत हुई थी है ना 1539 में, है ना। क्या डाउट क्या हो गया, ठीक तो है, गुरु नानक साहब बोल रहे हैं बच्चों, ठीक है। पाकिस्तान उस समय पाकिस्तान अब न बन गया बच्चों आजादी के बाद, ठीक है। तालवंडी क्या बोल रहे हैं, लाहौर के नजदीक नानक साहेब नाम का जगह है बच्चों। कंफ्यूज है क्या इसमें आप लोग, क्या क्वेश्चन है? अच्छा तालवंडी सही बोल सकते हैं बच्चों। देखिए सुनिए ध्यान से कहानी क्या, अच्छा आप समझ में आ गया क्या कहना चाह रहे हैं। देखिए सुनिए ध्यान से आप लोग एक बार सुन लीजिए। गुरु नानक का जन्म कहां पर हुआ था? गुरु नानक का जन्म जो बच्चों नानकन साहब है, कहां है? नानकन साहब है, एक जगह है। यह भी बच्चों लाहौर के नजदीक है। कहां के नजदीक है? लाहौर के नजदीक है ये भी, ठीक है। और ताल बंड ये भी जो है ना, ये भी लाहौर के नजदीक है। कहां बच्चों? लाहौर के नजदीक दोनों। जैसे मैं बोल दूं पटना का बात कर ले बच्चों, अगर पटना के पास क्या है, फतुआ भी जगह है, सुनिए फतुआ, और पटना के पास क्या है हमारा बाढ़ भी है, तो ठीक है, हाँ तालवंडी कह दीजिए इनको, ठीक है। लाहौर जिला नहीं, ये अंदर डीप जाकर क्वेश्चन पूछ दिया, क्योंकि पहला ऑप्शन अगर तालवंडी आ, लाहौर आ गया तो मैंने लाहौर को टिक कर दिया था। अभी आप लोग अगर देखिएगा ना तो लाहौर लिखता है बच्चों, दोनों का दोनों जिला के लाहौर के नजदीक आता है, ठीक है, तो तालवंडी कर दिएगा, ठीक है, लेकिन लाहौर के नजदीक था, ठीक है, करेक्शन कर दिया मैंने, ठीक है। किसके नजदीक था बच्चों? लाहौर के नजदीक होगा, ठीक है। क्लियर? क्लियर? अब क्लियर?
ठीक ठीक, समझ में आ गया, ठीक है। अब दोनों का दोनों बच्चों, ये दोनों, ये लाहौर के नजदीक ही तालबंडी भी पड़ता है और लाहौर के नजदीक ही नानकन साहब भी पड़ता है, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, क्लियर कर लीजिए, क्लियर होना जरूरी है, ठीक है। और यही बच्चों हमारा क्या है, दस सिख के गुरु भी है, ठीक। अगला, अंग्रेजों ने बहादुर शाह को देश से निकालकर कहां भेज दिया गया था? देखिए अठारह की क्रांति हुई थी और उस समय बच्चों बहादुर शाह जफर 80 साल के बूढ़े हो गए थे। अब बूढ़े होने के बाद क्या हुआ कि बूढ़े होने के बाद उनको जब जब दिल्ली से कमान संभाल रहे थे वो, तो अंग्रेज ने बाद में अपना रुतबा वापस जारी कर लिया था। याद है बच्चों बैरकपुर में जो मंगल पांडे का केस हुआ था, उसके बाद बच्चों क्या हुआ था कि बहुत सारे लोग, खान बहादुर खान, बेगम हजरत महल, सब मिलकर क्या कहते देश में वो हंगामा किया गया था, है ना। तो उसी चक्कर में क्या हुआ था कि बाद में जब दिल्ली को वापस अंग्रेज ने कब्जा कर लिया था तो इनको भेज दिया था रंगून। कहां भेज दिया बच्चों? रंगून भेज दिया गया था। कहां भेज दिया गया था? रंगून। क्लियर? क्लियर बात समझ में आए बच्चों? हाँ हाँ, उसका वो वाला क्लियर कर दिए थे, लाहौर के तालवंडी में हुआ था, ठीक है। फिर से बच्चों ये तीस क्वेश्चन था प्रीवियस जो आया था। फिर से गुरु नानक का जन्म कहां पे हुआ था, जिसको भी कंफ्यूज है, क्योंकि लाहौर के पास है तालवंडी, तो मैंने पहला ऑप्शन अमृतसर देखा, दूसरा देखा लाहौर, तो मुझे लगा लाहौर जिला का नाम, वो नाम पोज दिया पाकिस्तान जिला का, लेकिन यहां आगे चलकर तालवंडी भी दिया हुआ था, तो अगर तालवंडी दे दे तो तालवंडी हो जाएगा। अब पूछेगा क्या कि जैसे मान लीजिए मेरे बारे में हो गया, पूछेगा कि अविनाश सर का जन्म कहाँ हुआ था, तो मान लीजिए अगर पटना मेरा जन्म हुआ तो पहला ऑप्शन पटना दे दिया, लेकिन पटना के अंदर दे दिया क्या, गांधी मैदान के पास, तो हम क्या करेंगे, तीसरा नंबर गांधी मैदान, तो वही वाला कहानी हो गया, ठीक है, याद रखिएगा। क्लियर? तो ये थर्टी क्वेश्चन से बच्चों, तो मैं फिर से रिमाइंड करता हूं, शाम में डेली चार बजे आप जुड़िए बिहार एसएससी के लिए। किसके लिए बच्चों? बिहार एसएससी टेन प्लस टू के लिए डेली क्लास चल रही है। और दूसरा बच्चों सवा ग्यारह बजे से मैराथन चल रही है आपकी बिहार पुलिस के लिए। इन दोनों क्लास में आप जुड़िए, दोनों same Khan global studies Bihar channel पे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे अगले क्लास में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, अपना यहाँ पे लोड नहीं लेना है और तैयारी करना है और नौकरी जल्द से जल्द इस बार लेना है। तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना भी, अपने माता पिता का भी।